Hello student, तो स्वागत है आपका Struggle Study Academy में। तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे arithmetic progression, जिसे हम लोग समांतर श्रेणी कहते हैं। और इसमें जैसा कि एक्सरसाइज 5.2 ही चल रहा था, और इसमें हम लोग देखेंगे प्रश्न संख्या 4, जो कुछ इस प्रकार है हमारा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 दिया हुआ है दोस्तों, ए पी तीन आठ तेरह कॉमा अठारह डॉट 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 का कौन सा पद 78 है। तो सबसे पहले तो हम लोग लिखेंगे दोस्तों कि चूंकि दिया है ए पी तीन आठ तेरह अठारह, ठीक, तो यहाँ पे हमने लिख दिया। अब यहाँ पे बोल रहा है कि का कौन सा पद 78 है, तो हम लोग मान के चलते हैं कि माना यनवा पद 78 है, राइट। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कौन सा पद, यानी आपको ये तो हमने लिख दिया कि यनवा पद 78 है। अब समझिएगा यहाँ पर 78 जो है कितने नंबर पे आ रहा है ये पूछ रहा है। जैसे ये पहले नंबर पे क्या है तो 3 है, दूसरे नंबर पे क्या है 8 है, इसी तरह डॉट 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 78 कहीं होगा। तो बताना है आपको कि कितने नंबर पे है, यानी कहने का मतलब यन को पदों की संख्या, अब कितने नंबर पे है तो पदों की संख्या को बता रहा है ना। हम पूछे कि इसमें अभी कितना पद दिखाई दे रहा है तो 4 पद दिखाई दे रहा है। उसी तरह यहाँ पे कहीं 78 लिखा होगा, 78 कितने नंबर पे है, तो यानी यन का मान आपको फाइंड आउट कर रहा है, है ना। तो यहाँ पे देखिए कि चूंकि हम लोग ए एन बराबर तो दिया है 78, लेकिन ए एन बराबर क्या जानते हैं, सबसे पहले हम लोग प्रथम पद और सार्वंतर डी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ए बराबर क्या हो जाएगा 3, और सार्वंतर डी बराबर निकालना है अगर आपको तो यहाँ पे निकाल सकते हैं आप। तो डी बराबर आपका क्या हो जाएगा A two minus A one, यहाँ पे लिख भी सकते हैं आप A two minus A one is equal to आठ माइनस तीन बराबर कितना हो जाएगा 5, है ना। इस ए पी का जो है हम कहते हैं कि इस ए पी, ये जो ए पी है, ये जो श्रेणी दिया हुआ है ये ए पी में है, क्योंकि ये क्वेश्चन में ही बोल चुका है ना कि ए पी ही है, तो आपको ये बहुत ज़्यादा नहीं ज्ञात करना है डी का मान, राइट। अब यहाँ पे देखिए कि चूंकि हम लोग जानते हैं कि ए एन बराबर A plus N minus one into D होता है, लेकिन क्वेश्चन में क्या दिया है 78 दिया है, तो हम यहाँ पर रखेंगे 78 बराबर ए का मान कितना है दोस्तों 3 है, तो यहाँ पर रखेंगे 3 plus N minus one into D का मान कितना निकाले हैं 5, ये 5 रख दिया हमने। ये प्लस का इधर आया तो माइनस का, 78 में से 3 घट जाएगा और बराबर क्या है इधर N minus one into five, है ना। ये बच गया हमारा 78 में से 3 घटेगा तो 75, ये 5 गुणा में और इधर आएगा तो भाग में, और इधर बच जाएगा एन माइनस वन, राइट। अब इसे अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो ये पाँच एकम पाँच, पाँच पचे पच्चीस, ये माइनस में इधर आएगा तो प्लस में, यानी एन का मान 16, है ना। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं सोलहवां पद सोलहवां पद क्या हो जाएगा दोस्तों? सोलहवां पद अठहत्तर होगा, है ना। तो ये आपका पहला क्वेश्चन, चौथा हो गया हमारा कंप्लीट। अब आइए पांचवा देख लेते हैं हम लोग, राइट। तो यहाँ पे प्रश्न संख्या हमारा पाँच क्या दिया हुआ है दोस्तों, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में से प्रत्येक श्रेणी में कितने पद हैं, यानी आपको फिर से एन का मान ज्ञात करना है, राइट। तो सबसे पहले तो ये हमारा एपी दिया हुआ है, है ना, तो लिख लेंगे हम लोग पाँच का पहला नंबर, राइट। एपी क्या दे रखा है दोस्तों, तो एपी हमारा सात तेरह फिर उन्नीस डॉट डॉट डॉट, और ये दो सौ पाँच क्या है दोस्तों, ए एन का मान है, है ना, डॉट डॉट करके, और ये दो सौ पाँच दिया हुआ है, तो मान लेंगे हम लोग कि माना एनवा पद बराबर दो सौ पाँच है। तो यहाँ पे सबसे पहले ए और डी का मान ज्ञात कर लेते हैं। ए बराबर हो जाएगा सात और डी बराबर निकालेंगे हम लोग तो तेरह माइनस सात है ना, कितना हो जाएगा हमारा छः। तो अब यहाँ पे लिखेंगे माना ए एन का मान कितना है, एनवा पद दो सौ पाँच है, है ना, ये दो सौ पाँच। तो अब देखिए ध्यान से थोड़ा सा, अगर अब ध्यान दिया जाए तो ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D is equal to कितना है दोस्तों, दो सौ पाँच है। पदों की संख्या जब भी बोले ना तो आपको एन का मान ज्ञात करना है, है ना। समझ में आ रहा है आपको दोस्तों, क्या ज्ञात करना है, पदों की संख्या। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ए का मान रखते हैं हम लोग सात प्लस एन का मान निकालना है तो उसको एज इट इज छोड़ देंगे हम लोग। डी का मान क्या है हमारा, तो छः है, यहाँ पर छः रख दीजिए, बराबर टू जीरो फाइव। ये प्लस का उधर गया तो माइनस का N minus one into six is equal to दो सौ पाँच और ये माइनस का सेवन, ये बच जाएगा दोस्तों एक सौ अंठानवे। कितना बचेगा, एक सौ अंठानवे। छः गुणा में और इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा। सो यहाँ पे क्या बच जाएगा, एन माइनस वन। अब इसे डिवाइड कीजिए, छः तिया अठारह और फिर छः तिया अठारह, यानी एन माइनस वन बराबर कितना आ गया तैंतीस, और ये माइनस में उधर गया तो प्लस में, यानी एन बराबर चौंतीस। यानी हम कह सकते हैं इसमें कि पदों की संख्या कितना होगा, इसलिए पदों की संख्या बराबर चौंतीस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है अठारह पंद्रह सही एक बटा दो, फिर कॉमा तेरह डॉट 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 माइनस सैंतालीस। इसमें आपको बताना है पदों की संख्या, आप ऊपर देख ही सकते हैं कितने पद हैं, यानी एन का मान आपको फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम यहाँ पे ए का मान निकाल लेते हैं। ए बराबर कितना है, अठारह है। सर्वांतर डी का मान निकालेंगे तो डी बराबर A two minus A one, यानी पंद्रह सही एक बटा दो माइनस अठारह। अब अगर आप इसे आगे हल करते हैं तो पंद्रह दूना तीस और एक इकतीस बटा में दो, फिर माइनस का अठारह। अब इसे अगर आप हल कर लेते हैं तो ये कितना बचता है, अठारह दूना छत्तीस और इकतीस, छत्तीस में से इकतीस घटेगा तो माइनस का पाँच बटा दो, ध्यान है ना, कितना हो जाएगा माइनस पाँच बटा दो। तो ये हो गया हमारा डी का मान। अब एनवा पद कितना दिया हुआ है, माइनस का सैंतालीस है ना, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा तथा, तो यहाँ पे बोल सकते हैं आप कि चूंकि एनवा पद क्या है हमारा माइनस सैंतालीस है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, A plus N minus one, हम लोग तो जानते हैं एन बराबर ये होता है ना, और क्वेश्चन में क्या दे रखा है माइनस का सैंतालीस। चलिए ठीक है, हमें तो पदों की संख्या निकालना है, ए का मान रखते हैं हम लोग अठारह और plus N minus one into D का मान कितना है दोस्तों, माइनस पाँच बटा दो, ये भी हमने रख दिया, बराबर है ये किसके, माइनस सैंतालीस के। अब देखिए ये अगर ध्यान से तो ये प्लस का है और इधर जाएगा तो माइनस का, ये माइनस पाँच बटा में दो बराबर हो जाएगा माइनस का सैंतालीस और माइनस का अठारह। अब इसे अगर आप जोड़ लेते हैं तो अट ये हो जाएगा आठ सात पंद्रह, पाँच और एक छः हो जाएगा, यानी माइनस का पैंसठ। और ये, ये दोनों जो है यहाँ से N minus one into minus five बटा में टू है, है ना, ये माइनस से ये माइनस कट जाएगा और पाँच से ये कटेगा तेरह बार में, तेरह पाँचे पैंसठ होता है, राइट। अब देखिए यहाँ पे तो एन माइनस वन और इंटू ये दो को भेज दीजिए इधर, तो तेरह दूना कितना हो जाएगा छब्बीस। अब देखिए ये माइनस में उधर गया तो प्लस में, यानी एन बराबर क्या हो जाएगा सत्ताईस, यानी यहाँ पे पदों की संख्या कितना हो जाएगा दोस्तों सत्ताईस, राइट, <clears throat> जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है दोस्तों कि क्या ए पी ग्यारह कॉमा आठ कॉमा पाँच कॉमा दो डॉट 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 का एक पद माइनस एक सौ पचास है और क्यों है, अगर है भी तो क्यों है और नहीं है फिर भी क्यों नहीं है, इसका सब कारण सहित बताना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने लेट कर लिया, चूँकि जो दिया हुआ है लेट नहीं करना है, चूँकि दिया हुआ है जो ए पी हमें वो हमने लिख लिया यहाँ पर। अब मान लेते हैं हम लोग कि माना कि एनवा पद जो है माइनस एक सौ पचास है, तो यहाँ पर लिखेंगे let A N is equal to क्या है हमारा minus one five zero, right. अब देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो हमें प्रथम पद और सार्वंतर डी निकालना है, तो आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं या आप ए एन बराबर कर लीजिए, चाहे यहाँ पे लिख लीजिए आप। ए बराबर कितना है ग्यारह और डी बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, डी बराबर A two minus A one यानी आठ माइनस ग्यारह, तो घटेगा तो कितना बचेगा माइनस का तीन, यानी डी का मान कितना आ गया माइनस तीन।
अब यहाँ पे ए एन बराबर लिखेंगे हम लोग ए प्लस, इसका सूत्र हम लोग क्या जानते हैं, A plus N minus one into D बराबर है हमारा माइनस एक सौ पचास। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है कि का एक पद माइनस डेढ़ सौ है और क्यों है, तो हमने बोल दिया कि हाँ मान लिया हमने कि यनवा पद ये माइनस डेढ़ सौ है, यानी कि जैसे यहाँ पे पहले पद पर ग्यारह है, दूसरा पद आठ, तीसरा पद पाँच, चौथा पद क्या है दो है, इसी तरह डॉट डॉट डॉट। यहाँ पे हमें पता नहीं ना है कि कौन सा पद होगा, तो यहाँ पे यन का मान हमें ज्ञान ज्ञात करना है ना। अगर यन का आ जाता है तो यहाँ पर जैसे यन का मान पाँच आ गया तो चाहे सात आ गया, तो हमने बोल दिया यहाँ पर ना ए सेवन यानी सातवां जो पद है वो कितना है हमारा माइनस डेढ़ सौ है। तो आइए यहाँ पे ज्ञात करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ए का मान कितना निकाले हम लोग ग्यारह, क्योंकि यहाँ पे रख देंगे ग्यारह plus N minus one into D का मान कितना निकाल के आए हैं माइनस तीन, बराबर कितना है माइनस का एक सौ पचास। ये प्लस का है उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा ना दोस्तों। N minus one into minus three is equal to कितना हो जाएगा माइनस एक सौ पचास और माइनस ग्यारह। अब ये दोनों जोड़ लेते हैं तो ये साठ माइनस इकसठ हो जाएगा ना एक सौ इकसठ। और यहाँ पे देखा जाए तो ये हो गया हमारा एन माइनस वन और ये माइनस का थ्री, राइट। ये माइनस में है, ये भी माइनस में कट जाएगा दोनों, तीन गुना में उधर गया तो भाग में। So N minus one is equal to क्या हो जाएगा एक सौ इकसठ बटा में तीन, ये माइनस का उधर गया तो प्लस का। So N is equal to क्या हो जाएगा one sixty one upon three plus one, और इसे हल कर लिया जाए तो कितना हो जाएगा तीन एकम तीन, तो इकसठ में तीन जुटेगा तो एक सौ चौंसठ बटा में तीन। अब अगर आप इसे डिवाइड करते हैं तो पॉइंट में चला जाता है, तीन पचे पंद्रह, फिर एक चार बचेगा ना, और एक चार बचेगा तो तीन चौके बारह, फिर दो जीरो बचेगा तो तीन छक्का अठारह, पॉइंट पॉइंट पॉइंट, इसी तरह पॉइंट में चला जाएगा। यानी कि अगर देखा जाए तो मैं यहाँ पे आपसे पूछूं, यहाँ पे पदों की संख्या कभी भी पॉइंट में नहीं जा सकता है। अब ये मैं नहीं कह सकता हूँ कि अढ़ाई, अढ़ाईवा, हम ये सब ये नहीं कह सकते हैं कि अढ़ाईवा पद है यहाँ पर, नहीं अढ़ाई पद नहीं है, डेढ़ पद नहीं है, या one point five, one point four four पद नहीं हो सकता है, है ना। पदों की जो संख्या होना चाहिए यहाँ पे नेचुरल नंबर होना चाहिए, यानी प्राकृतिक संख्या। तो हम बोल देंगे कि चूंकि यहाँ n is equal to not, not है ना, यानी कि इतना होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर चूंकि यहाँ n एक प्राकृत संख्या नहीं है, एक प्राकृत संख्या नहीं है, अतः ये नहीं रहेगा दोस्तों, अतः कोई भी पद माइनस एक सौ पचास नहीं होगा, जो कि आप इस तरह देख सकते हैं, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर अब लिखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है दोस्तों, उस एपी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए, यानी कि आपको सेवन में हम लिख दें ए इकतीसवां बराबर वाट, है ना। अब ए इकतीसवां कैसे ज्ञात होगा, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि चूंकि ए इकतीस बराबर क्या हो सकता है दोस्तों, ए प्लस तीस डी, है ना। अगर ए का और डी का मान पता हो तो हम लोग रख दे तो हमारा ए इकतीस का मान आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए अब आगे क्या है, अगर ए और डी अगर हमें निकालना है तो आगे कथन दिया हुआ उसको पढ़ना जरूरी है। जिसका ग्यारहवां पद कितना है तो अड़तीस है, ए ग्यारह बराबर कितना दे दिया हमें, अड़तीस दे दिया है, ठीक। फिर बोल रहा है कि और सोलहवां पद क्या है, तिहत्तर है, है ना। तो यहाँ पे ए सोलह बराबर क्या है, तिहत्तर, seventy five, seventy three, right. अब देखिए ए ग्यारह बराबर हम लोग क्या जानते हैं, ए प्लस दस डी, और ये किसके बराबर है, अड़तीस के बराबर। ये समीकरण नंबर पहला। और यहाँ पे देखिए ए सोलह बराबर क्या लिखेंगे हम लोग, ए प्लस पंद्रह डी, और ये किसके बराबर है, तिहत्तर के बराबर, है ना। तो इसको समीकरण नंबर दो कर लेते हैं हम लोग। अगर ए, ए और डी का मान ज्ञात करना है तो समीकरण एक और दो को हल कर देते हैं विलोपन विधि से, है ना। तो लिखेंगे समीकरण एक माइनस दो से, क्या कर देते हैं हम लोग, equation first subtract by second. देखिए समीकरण एक में क्या है, ए प्लस दस डी बराबर कितना है हमारा, थर्टी एट, और समीकरण दो क्या दिया हुआ है, ए प्लस पंद्रह डी, और ये किसके बराबर है, तो ये है तिहत्तर के बराबर। ये हमने इस तरह पार लिया, विलोपन विधि में तो इसी तरह हल किया जाता है ना। अब आगे देखिएगा यहाँ पे मैं माइनस किया हूँ तो ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस हो जाएगा, ये वाला से ये वाला कट जाएगा। माइनस पंद्रह डी में से दस डी घट जाएगा तो माइनस का five D is equal to, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तेरह में से आठ घटेगा तो पाँच, फिर ये इसको हासिल दे चुका है ना तो छः में से तीन घटेगा तो तीन, और ये कैसा बचेगा माइनस में, ये माइनस और ये माइनस गया, पाँच सते पैंतीस, यानी डी जो है सात के बराबर आ गया। अब इस डी का मान जो है समीकरण एक में रख देते हैं, तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग इक्वेशन फर्स्ट से, समीकरण एक से। समीकरण एक क्या दिया हुआ है, ए प्लस दस और डी का मान क्या है सात, बराबर कितना है अड़तीस। आप यहाँ पे समीकरण नंबर एक देख सकते हैं, यहाँ पे क्या हमारा है ए प्लस दस डी, डी का मान कितना निकालें सात, यहाँ पे रखेंगे तो दस में सात का गुणा होगा तो सत्तर बराबर कितना है अड़तीस, तो वही तो हमने लिखा है। अब ये दस सत्ते सत्तर प्लस में उधर गया तो माइनस में, सो यहाँ पे हो जाएगा अड़तीस माइनस सत्तर, अब बताइए यहाँ पे सत्तर में से चालीस घटाइए तीस, है ना, तीस में से फिर दो घटा दीजिए, कितना बचेगा अट्ठाईस। और अट्ठाईस को जब इसमें जोड़ देते हैं तो एकदम एग्जैक्ट आ जाएगा भी आपको, है ना, सत्तर आ जाएगा ना, अट्ठाईस नहीं बचेगा दोस्तों, ये हमारा बत्तीस बचेगा, है ना, कितना बचेगा बत्तीस, थर्टी टू, थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा था, थर्टी टू आ जाएगा। और ये कैसा आएगा तो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ डायरेक्ट ए बराबर माइनस का थर्टी टू। अब देखिए ए का मान निकल गया, डी का मान निकल गया, यहाँ पर डी भी लिख लेते हैं इसके बगल में, डी बराबर सेवन। अब देखिए हमें तो ज्ञात करना था क्या, ए इकतीस का मान, और ए इकतीस बराबर क्या है, ए प्लस तीस डी, तो ये वाला में रखते हैं हम लोग, इसलिए ए इकतीस बराबर ए प्लस तीस डी था, तो यहाँ पे लिख देंगे ए प्लस तीस डी। आइए यहाँ पे मान रखते हैं, ए का मान कितना है हमारा माइनस का बत्तीस और प्लस तीस और डी का मान क्या है सेवन, तो तीस सत्ते दो सौ दस और दो सौ दस यहाँ पे माइनस बत्तीस प्लस दो सौ दस है। चलिए इसको घटा लेते हैं अब, दो सौ दस में से बत्तीस घटाएंगे तो दस में से दो घटेगा तो आठ बचेगा ना। उसके बाद ये हमारा दस बचा ना, दस में से तीन घटेगा तो सात और ये एक बच गया है, यानी माइनस एक, ये माइनस में नहीं रहेगा प्लस में रहेगा, यानी ए इकतीसवा यानी इकतीसवा जो पद है वो एक सौ अठहत्तर होगा, है ना। तो उम्मीद है आपको समझ में ज़रूर आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आठवां कह रहा है दोस्तों, एक एपी में पचास पद है, यानी एन का मान आपको दे चुका है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आठ का लिख सकते हैं आप, एन बराबर पचास दे दिया है। आगे बोल रहा है जिसका तीसरा पद बारह है हमारा, यानी कि ए थ्री का मान कितना दिया है बारह, है ना। बोला और अंतिम पद एक सौ छः है, अंतिम पद को मान लेते हैं हम कि माना अंतिम पद यानी ए एन का मान, ए एन बराबर क्या है एक सौ छः, या आप इसे यल से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसका उनतीसवां पद ज्ञात कीजिए, यानी कि ए उनतीस का मान आपको बताना है। अब अगर देखा जाए ध्यान से दोस्तों, ध्यान से थोड़ा सा, तो यहाँ पे पदों की संख्या बोल रहा है कि पचास है और यहाँ पे यनवा पद जो है एक सौ छः है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं, यहाँ पे यन का मान रख देंगे, राइट, यानी पचासवां पद कितना दिया है एक सौ छः। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि चूंकि ए थ्री बराबर क्या है हमारा, ए थ्री बराबर हम लोग जानते हैं ए प्लस टू डी, क्या जानते हैं हम लोग, ए प्लस टू डी, और ये कितना दे रखा है बारह, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग बारह बराबर ए प्लस टू डी, या इसे अच्छी तरह से लिखे अगर हम लोग तो A plus two D is equal to twelve, ये इक्वेशन नंबर हमारा फर्स्ट हो जाएगा, राइट। अब देखिए यहाँ पे यनवा पद 106 है, यानी अंतिम पद 106 है। अब कुल पदों की संख्या कितना है पचास, तो हम बोल सकते हैं क्या पचासवां पद हमारा 106 है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग ए एन बराबर ए पचास, और ए पचास बराबर कितना दिया है एक सौ छः दिया है, और हम लोग क्या जानते हैं ए प्लस उनचास डी, और ये किसके बराबर है वन जीरो सिक्स के बराबर है। ये इक्वेशन नंबर सेकंड। अब देखिए यहाँ पर समीकरण एक व दो से क्या करेंगे हम लोग, समीकरण एक में से दो घटा देंगे। यहाँ पे बोलेंगे समीकरण एक माइनस दो से, समीकरण एक क्या दिया है A plus two D is equal to twelve, और दूसरा वाला दिया है ए प्लस उनचास डी बराबर है हमारा एक सौ छः, राइट। ये हमने माइनस, ये भी माइनस, ये भी माइनस, ये वाला पोर्शन इससे कट जाएगा, ये बचेगा माइनस का सैंतालीस डी, और यहाँ पे ये देखा जाए तो ये हो जाएगा माइनस का चौरानवे, माइनस से माइनस कट, सैंतालीस दूना कितना हो जाएगा चौरानवे, यानी डी का जो मान है दो आ गया, ठीक। अब इस डी के मान को समीकरण नंबर एक में रख देते हैं, यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक से, किससे, समीकरण एक से। समीकरण एक क्या दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे देखिए समीकरण एक ये है ना, ए प्लस टू डी बराबर बारह, ए प्लस टू और डी का मान क्या है दो, बराबर कितना है बारह, दो दूना चार प्लस में उधर गया तो माइनस में, सो ए बराबर कितना हो जाएगा बारह माइनस चार बराबर आठ, यानी ए का भी मान हमारा निकल चुका है, ए बराबर आठ आ चुका है और डी का मान कितना आ गया है दो। तो अब आइए हमें ज्ञात करना है ए उनतीसवा यानी उनतीसवा पद, तो हमने लिखा है ए उनतीस बराबर ए प्लस अट्ठाईस डी होता है ना, अट्ठाईस डी रख दीजिए मान यहाँ पर। ए का मान क्या रखेंगे दोस्तों, तो आठ है तो आठ रखिए, प्लस अट्ठाईस और डी का मान दो है, अट्ठाईस दूना छप्पन और छप्पन आठ कितना होता है चौंसठ, यानी ए उनतीस बराबर कितना हो जाएगा चौंसठ, यहाँ पर लिख सकते हैं आप चौंसठ। तो ये आपका आंसर है आठ का। तो उम्मीद है आपको समझ में ज़रूर आया होगा। अब फिर भी कोई प्रॉब्लम होता है दोस्तों तो आप हमें कमेंट करके कह सकते हैं या हमें बता सकते हैं कि सर हमको यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं स्पेशल आपके लिए ये वीडियो बनाकर भेज दूंगा उस पर, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।